श्री अमनाथ बर्फानी सेवा मंदल कुरुक्षेतर द्वारा अमनाथ यात्रा के दुरान लगाए जाने वाला भंडारा आज कुरुक्षेतर के एतिहासिक दक्षिन मुखी हनुमान मंदल से रवाना हुआ करीब दो महीने तक चलने वाले इस भंडारे में 50 लाग रुपए से ज्यादा का भंडारा श्री अमनाथ यात्रा में रामबन में लगे श्री अमनाथ बर्फानी सेवा मंदल के कैंप में वित्रित किया जाता है श्री अमनाथ बर्फानी सेवा मंदल के इस भंडारे को श्रीदक्षिन मुखी हनुमान मंदिर कुरुक्षेतर के पुरोहित और प्रकाइड पंडित प्रेम शर्मा ने झढड़ी दिखा कर रवाना किया इस मौके पर संसा के अध्यक्ष भी मितन ने श्री अमनात यात्रा के दुरान लगने वाले भंडारे के संबंद में जानकारी दिए। लंगर है वो रामबन क्रोल में लगता है जो कि हमारी यात्रा के दौरान 25 तारीक से शुरू हो जाएगा और 5 स्टंबर तक लगातार 24 गंते वहां पर हमारा लंगर लगेगा आप सब सहरवासियों के स्योग से हमारे को यह समर्तन मिलता है हमारी ब्रांचों से हमारे को समर्तन मिलता है बोले नाध की की रफा से हम अपने मुते हैं 25 गंते हमारी नषू युदा मैडिसियन सोने की वस्ता रहने की वस्ता यह यह सेंदा नहीं लेते हम यह पर जो कुछ है आपैं जोली पतार कर मांगते है और बरतुर्ष्यों कर देते हैं उसके लिए मैं स्कुनों के द आज हमारा चत्ता 40 परसुनों के साथ जा रहा है वहाँ परकार का समान जिसकी कोई शीमा नहीं है कोई व्यखान नहीं मैं कर सकता वो तो हम आपको वीडियो बना कर वेजेंगे आप हमारे को हमारे चैनल पर दिखाते हैं रहे ना हम आपका बोच बोच चलिए अमरनात बरफा पराते सुभे नो बजे श्वीद दक्षिन्वों की प्राचीन हनुमान मंदेर सिध पेट उतरी तड़ ब्रम्स रोवर कुर्शेत्र में पहले पूजन का आयोजन किया गया तत पश्चात जो भंडारे का आयोजन अभी चल रहा है उसके पश्चात अब हमारी समान की शोभ का आयोजन होता है वहां के लिए आज इसके हमारे जत्थे के साथ रवानगी हो रही है इसको पंडित प्रेम कुमार शर्मा सरक्षक श्री दक्षिन्मों की प्राचीन हनुमान मंदेर हारी धंडी दिखाकर रवाना करेंगे